जय हिंद साथियों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि सत्र 2024-25 के लिए कक्षा एक में प्रवेश करने वाले बच्चों के लिए जो स्कूल रेडीनेस कार्यक्रम समग्र शिक्षा विभाग उत्तर प्रदेश के द्वारा संचालित है, उसमें हमें क्या-क्या करना है और यह कार्यक्रम कितने सप्ताह का है। तो चलिए साथियों, हम देखते हैं वन बाय वन। ये है हमारे इस रजिस्टर का फ्रंट पेज। इसके आगे हम बढ़ते हैं। साथियों, यह जो कार्यक्रम है ये टोटल 12 सप्ताह का है और इसमें क्या-क्या हमको करना है, देखिए इसका प्रारूप परियोजना कार्यालय द्वारा बताया गया है, जिसमें 1 अप्रैल से 15 अप्रैल 2024 हेतु निर्धारित है कि कक्षा एक में जो बच्चों का प्रवेश करना है, हमको नामांकन है, अभिभावकों का उन्मुखीकरण है एवं अन्य तैयारियां। इसके बाद 15 अप्रैल से अगस्त माह के थर्ड वीक यानी तीसरे सप्ताह तक हमको स्कूल रेडीनेस गतिविधि कैलेंडर जो मिला हुआ है उसके अनुसार उसका संचालन करना है कक्षा एक में। उसके बाद है अगस्त के अंतिम सप्ताह से सितंबर के प्रथम सप्ताह तक स्कूल रेडीनेस कार्यक्रम समाप्ति के पश्चात अभिभावकों के साथ बैठक करते हुए बच्चों की प्रगति से हमें उनको अवगत कराना है। यह है इस पंजिका का द्वितीय पेज। आगे बढ़ते हैं साथियों, इस कोर्स से संबंधित जो दीक्षा पोर्टल पर, दीक्षा जिसका कि फुल फॉर्म है digital infrastructure for knowledge sharing, इस पे दो कोर्स अवेलेबल हैं जिसको कि सभी को करना अनिवार्य है। कोर्स वन जो कि 20 मार्च से 5 अप्रैल के बीच में और कोर्स टू जो कि 5 अप्रैल से 15 अप्रैल के बीच में संचालित है। इस कोर्स का लिंक भी मैंने यहाँ मेंशन किया हुआ है, H T T P S short U R L dot A T slash E F C S five. ये दीक्षा पोर्टल पे कोर्स उपलब्ध है, यह भी हम सभी को करना है। यह था हमारे रजिस्टर का तृतीय पेज। उसके बाद अब देखते हैं जो 12 सप्ताह है ये कैसे दो पार्ट में बटा हुआ है। देखिए इसमें 8 सप्ताह का जो गतिविधि कैलेंडर है उसके अकॉर्डिंग संचालन करना है। उसके बाद नौवें सप्ताह से लेके बारहवें सप्ताह तक यानी टोटल 8 और 4 12 सप्ताह हो गए। आधारशिला क्रियान्वयन संदर्शिका जो कि हमारी टीचर्स गाइड के रूप में अवेलेबल है कक्षा एक के लिए, उसको हमको संचालित करना है। इस प्रकार यह पूरा कार्यक्रम 8 और 4 यानी 12 सप्ताह का कार्यक्रम है। ये है हमारे इस प्रोग्राम का अगला चरण। अब हम लोग देखते हैं कि ये जो विद्या प्रवेश है इसके कुछ घटक हैं, कुछ कंपोनेंट्स हैं, जिसमें देखिए ये जो मैंने आपको हाईलाइट्स यहाँ पे दिखाए हुए हैं, हम लोग शिक्षक डायरी में इसी के क्रम में मेंशन करेंगे, इसको ध्यान में रखना है। जिसमें मॉर्निंग सर्कल टाइम है, स्वतंत्र खेल है, भाषा और साक्षरता है, कला है, गणित ईवीएस या वैज्ञानिक सोच है, बाहरी खेल है और लास्ट में है गुड बाय सर्कल टाइम। तो साथियों इसकी, इसी के क्रम में हम लोगों को इसको आगे बढ़ाना है। उसके बाद लास्ट में है एन ई पी 2020 के सुझावों पर आधारित और एन सी ई आर टी द्वारा निर्मित स्कूल रेडीनेस प्रोग्राम, जिसको अलग-अलग राज्यों ने अपनी जरूरत के अनुसार संदर्भित किया है।
और प्रत्येक सप्ताह में कुल छः दिन एवं प्रत्येक दिन कुल सात अलग अलग सर्कल में ही शिक्षण कार्य हमको करना है। साथियों तो यह रहा स्कूल रेडिनेस प्रोग्राम का पूरा डिटेल। उम्मीद है साथियों कि आपको यह वीडियो, इस वीडियो से काफ़ी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी और यह भी मुझे, मुझे विश्वास है कि हमारे अन्य साथी इससे भी बेहतर कार्य कर रहे हैं और कर लेंगे। तो साथियों इस वीडियो में इतना ही। अगले टॉपिक के साथ मैं अगले वीडियो में मिलूंगा। तब तक के लिए जय हिंद।